मसीह यसू के ज़िंदा जलाली और फ़तेहमंद नाम में आप सबकी सलामती हो। प्रोग्राम हतमी सच्चाई में मैं मारिया ज़ुहैब और पादरी शफीक कंवल आपको खुश आमदीद कहते हैं। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं एक और नए एपिसोड के लिए जिसने ये मुमकिन किया कि हम कुछ और सवालात को आपकी खिदमत में लाने वाले हो सकें। आज का प्रोग्राम یسوع بن یوسف اور یسوع بن اننیاس। तो सर, इससे पहले कि हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, हम आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं।
Thank you.
आ, पहला सवाल मेरा आपसे है कि अंजील के यसू यरूशलेम और यहूदिया के लोगों पर इजहार अफसोस करते हैं, یسوع بن اننیاس भी ऐसा ही करता है, इसको वजाहत कीजिए।
शुक्रिया। मैं पहले ये वजाहत कर दूं कि यसू, जिसको हम यसू मसीह कहते हैं, जिसने सलीब उठाई, हमारे गुनाहों का कफ़ारा दिया, हमारे निजात दहिंदा, हमारे खुदावंद, जिनकी वजह से चर्च शुरू हुआ, वो पर्सनैलिटी फ़र्क है।
हम्म। जी। हम्म।
और ये गालबन थर्टी थ्री एडी में या थर्टी ये सन था जिनमें उनको मसलूब किया गया।
हम्म।
जबकि जीसस बिन अननियास, इनका जो दौरानिया है या जो अरसा है, साल है जब वो इस दुनिया में थे या जब उनकी डेथ हुई, तो ये सिक्सटी सिक्स एडी और सेवेंटी एडी ये ज़माना है। तो पहली बात इनका ज़माना फ़र्क है।
हम्म।
जब यूसुफ बिन अननिया आए हैं उस वक्त तो ऑलरेडी चर्च बहुत ग्रो कर चुका था, ये मैं आपको बता दूं।
हम्म।
तो जनाब को ये पता नहीं है कि किन दो शख्सियात को मिला रहे हैं।
मिला रहे हैं।
हाँ, वो तो उनका दौर भी फ़र्क था।
ठीक।
बहरहाल आपका सवाल अगर आप दोबारा दोहरा दें।
जी, आ, सवाल यूँ है, अंजील के यसू यरूशलेम और यहूदिया के लोगों पर इजहार अफसोस करते हैं, یسوع بن اننیاس भी ऐसा ही करता था।
अच्छा ठीक है, अब आपने दोनों के अल्फाज पकड़ लिए जी, मसीह ने भी अफसोस किया और यूसुफ जीसस बिन अननियास ने भी अफसोस किया।
हम्म।
क्या अल्फाज थे, वजह क्या थी, ये नहीं बताया।
हम्म।
लेकिन मैं आपको बताऊं कि जीसस ने जो यरूशलेम पर या उन लोगों पर अफसोस किया था उसके पीछे एक हिस्ट्री है। और सिर्फ ये नहीं था कि ओह मुझे बड़ा अफसोस है, बल्कि दरिया को कूज़े में बंद किया था।
हम्म।
कैसे?
कि तकरीबन 16-17 सदियां ऐसी थी जिन जिनमें इसराइलियों ने, बनी इसराइल ने खुदा के मंसूबे पर काम नहीं किया। और जब काम नहीं किया तो फिर जो ओल्ड टेस्टामेंट का आखिरी नबी है मलाकी, वो कहता है कि तुम अपने बाप दादा के अय्याम से ही मेरे आइन के मुनहरफ रहे हो।
हम्म।
और 400 साल का गैप है, उस गैप के बाद यूहन्ना इस्तबागी जब आता है तो वो अपनी बात वहीं से शुरू करता है जहाँ पर मलाकी ने बंद की थी, और कहता है कि अब तो दरख्तों की जड़ों पर कुल्हाड़ा रखा है, इसलिए जो दरख्त अच्छा फल नहीं लाता काटा और आग में डाला जाता है। उसके बाद मसीह यीशु ने जब अपना काम शुरू किया तो उन्होंने भी इसराइल की वक्तन फ़वक्तन सरजनिश की कि मैंने कितनी दफ़ा चाहा कि जिस तरह मुर्गी अपने बच्चों को परों तले जमा कर लेती है मैं भी कर लूँ, लेकिन भाई तुमने खुद नहीं चाहा, इसलिए अब सज़ा के लिए तैयार हो जाओ।
हम्म।
फिर मसीह यीशु ने यह भी कहा कि तुम्हारी बदईमानियों की और गैर ज़िम्मेदारी की वजह से मैं समटाइम कुछ चीज़ें रिफ्रेज़ कर देता हूँ, तो तुम्हारी बदईमानियों और गैर ज़िम्मेदारियों की वजह से ताकिस्तान तुमसे ले लिया जाएगा, एक नई कौम को दे दिया जाएगा, एक नया अहद बांधा जाएगा।
हम्म।
ये सारी बातें मसीह यीशु ने कही।
हम्म।
तो फिर मसीह यीशु ने यह भी कहा कि जब तुम पर निगाह की गई तो तुमने उस वक्त को ना पहचाना।
पहचाना।
बल्कि एक और बात भी बता दूं, जब मसीह यीशु के कंधों पर सलीब थी तो औरतें बैंड डाल रही थी, तो मसीह यीशु रुके, सलीब कंधों पर है, वापस मुड़ के देखा और औरतों से खिताब किया और कहा कि मेरे लिए ना रो, मैं तो अपने मंसूबे के मुताबिक अपनी मर्ज़ी के साथ सलीब उठा के जा रहा हूँ, अपने बेटों के लिए रो, तुम्हें पता नहीं है कि तुम्हारे बेटों के साथ क्या होने वाला है।
हम्म। हम्म।
याद है ना ये सारी बातें मसीह ने कही।
जी।
तो यहाँ पर मसीह यीशु ने अफसोस किया कि तुम पर अफसोस, जब तुम पर निगाह की गई तुमने उस वक्त को नहीं पहचाना, बल्कि यहाँ पर लिखा कि मसीह यीशु की आंखों में आंसू थे।
आंसू थे।
तो ये तो मैं कहता हूँ कि आ, क्या कहते हैं वो आ, सदियों की कहानी मसीह यीशु ने लम्हों में बयान कर दी और दरिया को कूज़े में बंद कर दिया। अनन्या ने क्या इन्हीं मानों में अफसोस किया था? नो।
नो।
मसीह यीशु ने तो ये कह दिया था कि अब इसका नतीजा ये है कि ताकिस्तान तुमसे लेकर एक और कौम के दिया जाएगा। ईद पेंतिकोस्त के दिन ताकिस्तान उनसे लेकर शिफ्ट कर दिया गया और फिर सन सत्तर में हैकल तबाह, यरूशलेम तबाह और यहूदियों की परसिक्यूशन और यहूदियों के साथ ही क्रिश्चियंस की भी परसिक्यूशन हो गई।
हम्म।
क्या अनन्या को इस सारे माजी का, इस सारी कहानी का, खुदाई मंसूबे का इल्म था? और इसी कंटेक्स्ट में उसने कहा कि मुझे अफसोस है?
नहीं।
नेवर, नेवर। तो ऐसे आप ज़मीन आसमान के कलाबे बनाने की कोशिश करते हैं तो ये अगेन आप मगालता दर मगालता मगालतों के सहरा में चले जाते हैं।
सही, ठीक।
जी।
आ, बहुत शुक्रिया सर। आ, एक और सवाल जो मैं आपसे करना चाहती हूँ, जो कि इस बुक में लिखा हुआ है, अंजील के यसु हैकल के गिराए जाने और इन अयाम पर इजहार अफसोस करते हैं, यही बात यीशु बिन अनन्यास ने भी कही।
ये तो जो मैंने पहले सवाल का जवाब दिया तकरीबन कम व बेश वही बात ये है कि अगर हैकल गिराए जाने की बात यसू मसीह ने की है, नो डाउट की है, लेकिन किस कॉन्टेक्स्ट में की है, आ, शायद पिछले प्रोग्राम में मैंने वाज़ेह किया था कि यहूदियों ने जो उनको टास्क दिया गया था वो कंप्लीट नहीं किया, बल्कि गैर अक़वाम के दाखिले पर पाबंदी लगा दी।
जी। बिल्कुल। हम्म। जी।
विलियम बार्कले लिखता है कि हैकल के अंदर पाक तरीन मकाम के बाहर एक एक्स्ट्रा वाल यहूदियों ने बनाई थी जो इलाही मंसूबे में नहीं थी, हैकल के डिज़ाइन में नहीं थी।
हम्म। हम्म।
दीवार बना दी सेफ्टी के तौर पर बकौल उनके कि कोई गैर कौम का शख्स पाक तरीन मकाम की तरफ ना निकल जाए, और उस दीवार को भी लिखा कि अगर हाथ लगाएगा तो उसकी सज़ा सज़ाए मौत होगी, और न जाने कितने लोगों को मौत के घाट उतारा भी होगा उन्होंने। तो दूसरी बात कि हैकल की जगह मसीह यसू को पता था कि अब चर्च आ जाएगा, तो क्या अनन्या को भी इन सारी बातों का पता था?
हम्म।
ऐसे सुन, वो तो जाहिर है कि मसीह यसू के बाद कई मसीह के डायलाग याद कर लिए होंगे, वो तो डायलाग याद करके बोल दिया होगा।
<laughs>
जैसे अब शहनशाह फिल्म है तो कई लोग उसका डायलाग बोल देते हैं कि कहने को तो हम तुम्हारे बाप हैं लेकिन नाम है हमारा शहनशाह, तो वो भी ऐसे डायलाग बोल देता होगा मसीह के भी हैकल गिरा दी जाएगी, तुम्हारा बड़ा बुशा, बुरा हशर होने वाला वगैरह वगैरह।
तुम्हारे बाप। हम्म।
तो उसको मसीह के साथ जोड़ देना कि बराबर की टक्कर की शख्सियात थी, ये आपकी फैलसी।
बहुत शुक्रिया सर आपका। एक और सवाल आपसे, अंजील के यीशु को हैकल के कार परदाजों ने गिरफ्तार किया, यीशु बिन अनन्यास के साथ भी ऐसा ही हुआ।
देखें, ये आप जो ज़बरदस्ती उनको मसीह के साथ खड़ा करके उनके हम पल्ला बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा, ऐसा नहीं है, हकीकत हाल ये नहीं है।
हम्म। हम्म।
पहली बात कि यसू को जब गिरफ्तार किया गया तो उसकी पांच अदालतों में पेशियाँ आई, ठीक है, और ये सारी की सारी पेशगोइयाँ खिलाफ कानून हुई।
हम्म।
यहूदियों ने अपनी शरह के कवानीन तोड़कर ये पेशियाँ की। पहली बात कि सज़ाए मौत का केस एक ही दिन में नहीं सुना जा सकता।
बिल्कुल।
सज़ाए कैपिटल पनिशमेंट का केस आ, किसी बड़ी ईद पर, बड़े इवेंट पर नहीं सुना जा सकता, ठीक है।
हम्म। सही।
और ये जो कोर्ट्स बनी हैं कि लोअर कोर्ट, हायर कोर्ट और फिर सुप्रीम कोर्ट, ये एक कोर्ट से दूसरी कोर्ट तक पहुंचने के लिए एक ख़ास टाइम होता है ताकि इंसाफ के तकाजे पूरे हो सके। आपने तो एक ही रात में पांच कोर्ट्स भुगता दी। तो मेरा नहीं ख्याल कि जीसस बिन अनन्या के साथ भी ऐसा ही हुआ। अगली बात जो ख़ास बात है, which makes a real difference, वो ये है कि इन पांच कोर्ट्स के बाद जो चीफ जस्टिस था वो इस नतीजे पर पहुंचा कि ये मुजरिम नहीं है, मैं इस शख्स में कोई जुर्म नहीं पाता।
हम्म।
यहाँ तक कि उसने पानी मंगवाया और उस पानी से अपने हाथ धोए। ये पानी से हाथ धोने का मतलब ये है कि मैं इसके कत्ल से बरी ज़िम्मा हूँ, अगर इसका कत्ल है तो इसका कत्ल, इसका खून आपकी गर्दन पर। और आपको याद होगा कि इसराइलियों ने ये कहा भी कि आप बेफिक्र हो के इसको सलीब दो, इसका कत्ल, इसका खून हमारी और हमारी नस्ल की गर्दन पर।
हम्म। गर्दन।
और फिर उसने मजबूरन सज़ाए मौत का परवाना दे दिया उनको। अच्छा, वैसे बरी करना चाहता था, बरी तो नहीं कर सका, लेकिन क्योंकि लोग बलवा कर रहे थे तो फिर कत्ल का परवाना जारी किया, उसको कोड़े भी लगे, ये सारी बातें।
हम्म।
अच्छा, जबकि अनन्या का केस इस तरीके से नहीं सुना गया और अनन्या को तो बरी कर दिया, तारीख ये बताती है उसको तो बरी कर दिया था, उसको तो छोड़ दिया,
उन्होंने लिखा है कि अनन्या के साथ भी ऐसा ही हुआ था।
तो ऐसा मुकदमा हुआ ना, लेकिन उसको छोड़ दिया था।
अच्छा, सही।
हाँ, बाद में उसको कत्ल किया गया, जो भी है वो बाद की बात है, लेकिन केस में उसको छोड़ दिया था।
हम्म।
तो आप कैसे कहते हैं कि सेम है?
ठीक। <laughs> ओके, बहुत शुक्रिया सर।
नो,
एक और सवाल, अ, अंजील के यीशु की गिरफ्तारी में हैकल के ख़िलाफ़ बातें करने का इल्ज़ाम मौजूद था और यही इल्ज़ाम जोइश वज़ार के यीशु बिन अनन्यास पर भी आयद किया गया था।
जब तक आप इल्ज़ाम बताएंगे नहीं, हमें कैसे पता चलेगा कि यही इल्ज़ाम था?
हम्म।
आपने यस्सु का तो बता दिया, वो तो बाइबल बोल रही है ना, सब लिखा है।
हम्म।
देखें, यस्सु पर भी जो हैकल के ख़िलाफ़ बातें करने का इल्ज़ाम था, आपको पता है कि बात क्या थी? बात ये थी कि मसीह यस्सु ने कहा इस हैकल को गिरा दो और मैं इसको तीन दिन में खड़ा कर सकता हूँ।
हम्म।
वो तो मेटाफोरिकल सेंस में कह रहे थे, रियल सेंस में तो नहीं कि बुलडोज़र ला के खड़ा कर दिया था कि चला दो, और बंदा ऊपर बैठा हुआ था तो मसीह यस्सु ने इशारा किया, तीन तक गिनती गिनूंगा, तीन दो एक ज़ीरो, ऐसा तो नहीं उसने किया।
हम्म।
मेटाफोरिकल सेंस में कह रहे थे कि मैं एक हैकल की तरह ही हूँ, मुझे आप कत्ल कर दो, दफन करो, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठूँ। तो अगेन ये जो इल्ज़ाम, ये एलिगेशन था, ये भी फैलसी पर मुबनी था। तो आप कैसे कहते हैं कि जी सेम बात थी? और जीसस बिन अननियास का इल्ज़ाम आपने नहीं बताया कि उसने क्या कहा था? उसने हो सकता है रियली हैकल के ख़िलाफ़ कुछ ऐसा कहा हो कि इसमें तो सुअर की कुर्बानी होनी चाहिए, इसमें तो इसका तो डिज़ाइन ठीक नहीं है, इसकी तो छत पे रंग रोगन दोबारा होना चाहिए, काहिन को तो पाक तरीन मकाम में जाना ही नहीं चाहिए, इधर ही खड़ा होकर हमारे सामने करे जो वगैरह वगैरह। मुझे नहीं पता कि उसने हैकल के ख़िलाफ़ क्या बातें की थी, लेकिन आपका फ़र्ज़ बनता है कि जब जीसस के मुतल्लिक पूरा रिकॉर्ड अनाजील में मौजूद है तो आप अनन्या को जब जोड़ रहे हैं कि वो बिल्कुल मसीह की तरह ही था, और ये कि लोगों को कन्फ्यूजन हुआ है कि उन्होंने अनन्या की जगह मसीह यसू को वही बंदा समझ लिया, तो फिर तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि every each and every detail आप हमारे सामने रखें, हम फैसला करें।
हाँ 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 सही। अंजील के यीशु हैकल की बेतौकीरी के फ़र्द जुर्म आयद होने पर खामोश हो गए और कुछ दिफा नहीं किया। یسوع بن اننیاس ने भी ऐसा ही किया था।
अगेन मैं कहूँगा कि जब आप पूरी डिटेल्स हमारे सामने नहीं रखते तो हम कुछ नहीं कह सकते।
एग्जैक्टली।
अनन्या के बारे में हमें नहीं पता कि वो उसकी खामोशी की वजह क्या थी। हो सकता वो खौफ की वजह से खामोश रहे हों, और हो सकता है कि उनसे मुश्किल सवालात किए गए हों, हमें नहीं पता।
हम्म।
तो लेकिन मसीह के बारे में हमें पूरी डिटेल का पता है कि उनके बारे में पहले से पेशगोई मौजूद थी कि वो अपनी ज़बान नहीं खोलेगा।
जी जी। हम्म
मुझे किसी ने बताया कि नहीं वो तो बोल रहे थे, वो जो लिखा कि वो अपनी ज़बान नहीं खोलेगा उसका मतलब है कि he will not speak in his defence, कि उसने ऐसा पिलातुस के सामने बोला कि मुझे तो गलती से पकड़ रहे हैं, मैंने तो ऐसा कोई जुर्म नहीं किया, या अगर थोड़ी बहुत मुझसे ख़ता हुई भी है तो मुझे एक चांस और दिया जाए, मुझे दस दिन का टाइम दिया जाए, मेरा भाई बेल करा सके वगैरह वगैरह।
हम्म। हम्म।
ऐसा मसीह यीशु ने कुछ नहीं बोला, बल्कि आपको पता है कि पिलातुस ने कहा कि मैं चाहूँ तो तुम्हें छोड़ भी सकता हूँ, मैं चाहूँ तुम्हें सलीब भी दे सकता हूँ, मेरे पास ये इख्तियार है, इसलिए बोल, तू बोलता क्यों नहीं है।
हाँ हाँ।
तो वहाँ पे मसीह यीशु बोले कि भाई आ, ये इख्तियार तुझे अगर ऊपर से ना दिया गया होता तो तेरी क्या ज़रूरत है।
हम्म।
तो मतलब again he didn't speak in his defence, अपने डिफेंस में नहीं बोला।
एनी हम्म।
तो आप इसको जोड़ रहे हैं उसके साथ। अच्छा, खुदा की बादशाही की उसने वजाहत कर दी है, लेकिन यहाँ भी उसका मतलब ये नहीं था कि भाई इस वजाहत की वजह से मुझे बरी कर दिया जाए।
हम्म।
नो, जहाँ पर बरी करने की बात थी उसने इशारा भी दिया कि मैं तुझे छोड़ भी सकता हूँ। वहाँ उसने बड़ा क्लियर मौक़िफ़ बयान किया कि ये इख्तियार तुझे भी ऊपर से मिला हुआ इलाही मंसूबा ये है, अदरवाइज तेरी क्या ज़रूरत थी कि मैं तेरे सामने पेश हो जाऊँ। तो ये बातें हैं कि अनन्या ने जी नहीं बोला, उसकी क्या रीज़न हो सकती, हो सकता खौफ की वजह से ना बोला, लेकिन मसीह यसू को खौफ चुप नहीं करा सकता था, ये आप भी जानते।
हम्म। जी बहुत शुक्रिया सर। एक और सवाल में कुछ यूँ लिखते हैं वो, अंजील के यीशु की तहकीर की गई और जिस्मानी तौर पर भी बेतौकीर किया गया, यीशु बिन अनन्यास के साथ भी यही सलूक किया गया।
देखें, कई लोग हैं जिनकी बेतौकीरी की जाती है, अनन्या के साथ भी होगी होगी।
<laughs>
सवाल ये है कि what is the reason.
हम्म।
पौलुस कहता है कि देखिए मसीह यसू ने भी आपको कहा था कि आपकी परसिक्यूशन होगी, लोग आपको कत्ल करेंगे, लोग आपको अदालतों के हवाले करेंगे, और जब हरे दरख्त के साथ ऐसा करते हैं तो सूखे के साथ क्या ना करेंगे।
हम्म।
तो ये सब कुछ होगा तुम्हारे साथ, लेकिन अगर आप शरारत करके मुक्के खाते हो तो आप कहें जी मैं तो शहीद हूँ, तो उसमें और उसमें फ़र्क है कि आप काम क्या कर रहे थे।
हाँ हाँ।
In the line of fire अगर आप मारे जाते हैं तो आप शहीद हैं, वैसे नहीं कि आप सब्ज़ी लेने गए एक्सीडेंट हो गया तो आपकी कब्र पे हम शहीद नहीं लिखेंगे जैसा कि बाज़ लोग करते हैं।
<laughs>
तो जो यस्सु की तहकीर की गई, बेतौकीरी की गई, उसके मुतल्लिक ओल्ड टेस्टामेंट ईसाया तिरपन क्लैरिटी के साथ बोलता है कि ना उसकी कोई शक्ल सूरत कि हम उसकी ख्वाहिश करें, हमारा हमें वो अपना हीरो लगे।
हाँ हाँ।
तो ये सारी चीज़ें तो ओल्ड टेस्टामेंट में कि हमारी वजह से उस पर सियासत हुई, हम उसके मारखाने से हमने शफा पाई, ये सारी चीज़ें पहले से मौजूद थी और ये सब कुछ हुआ। और मसीह यसू ने जब कफ़ारा दिया है तो उसकी कफ़ारे की गर्ज़ गायत ये थी कि वो अपनी जान कुर्बान करे। तो कुर्बानी के पैकेज के अंदर ये सारी चीज़ें मौजूद थी। तो आप मुझे अच्छा, और मसीह यसू जानते थे वो अपनी जान बचाना चाहते तो बचा सकते थे।
हम्म।
मतलब आखिरी वीक में शागिर्दों ने मना किया कि उस्ताद इतना ख़तरा, आप फिर यरूशलेम की तरफ जा रहे हो, तो वो रुक सकते थे और उनको पता था कि यहाँ रेजिस्टेंस है, लेकिन फिर भी वो उधर ही आए।
हम्म। हम्म।
तो उनको पता था कि ज़रूर, हाँ, जब लोगों ने डराने की कोशिश की दबे अल्फाज में मसीह यसू को धमकी दी कि उस्ताद बी केयरफुल, हेरोदीस आपके कत्ल के मंसूबे बना रहा, तो उसने कहा जाओ उस लूमड़ी के बच्चे को बता दो कि मैं आजकल, आज और कल और परसों इधर ही हूँ, जो मेरा करना कर ले, लेकिन जो तयशुदा बात है मुझे यरूशलेम में ही गुनाहगारों के हवाले किया जाएगा, कत्ल किया जाएगा, दफन किया जाएगा, उसके लिए मैं तैयार हूँ।
हाँ हाँ।
तो ये कहना कि तहकीर की गई, तो चूँकि जीसस बिन अनन्या की भी तहकीर की गई, क्या उसको पता था? देखें बहादुरी की मैं आपको डेफिनेशन बताऊं। एक होता है बंदा चोरी के केस में पकड़ा जाता और क़त्ल हो जाता है,
हम्म।
या किसी भी केस में पकड़ा जाता या अचानक उस पर फायर हो जाता है। लेकिन आपको पहले से पता हो कि मैं जिस मिशन पर जा रहा हूँ इसमें डेथ हो सकती है। ये टाइटैनिक देखने जो गए थे ना, उनको पता था कि ये डिफ़िकल्ट मिशन है, ठीक है। मसीह यीशु को पता था कि मैं मरने जा रहा हूँ, ये बहादुरी।
सही।
तो क्या वो भी अनन्यास भी इसी तरह गया था कि मुझे गिरफ़्तार करेंगे और मेरी मौत हुआ क्या हो जाएगी? नेवर, वो इस चक्कर में नहीं। लोग जाते हैं तख्त या तख्ता, दो ऑप्शन होती हैं, हो सकता तख्त भी मिल जाए, हो सकता तख्ता भी मिल जाए, लेकिन ज़्यादातर उम्मीद उनके जहन में तख्त की होती।
सर, एक और सवाल में वो कुछ यूँ लिखते हैं कि अंजील के यीशु का मुकदमा पहले यहूदी ज़ुमा ने सुना और फिर उन्हें रूमी प्रोक्यूरेटर पिलातुस के हवाले कर दिया। यीशु बिन अनन्यास के साथ भी ऐसा ही हुआ। इसे भी सनहेड्रिन ने इब्तदाई पूछगिछ के बाद रूमी प्रोक्यूरेटर के हवाले कर दिया।
ये भी कम कमो बेश मिलता जुलता सवाल है जो आपने पहले पूछे है कि जिस तरह मुकदमा मसीह यीशु पे चलाया गया उसी तरह उस पर चलाया गया। मेरा नहीं ख्याल कि एग्जैक्टली ऐसे हुआ, बल्कि पहले मैं बता चुका हूँ कि अगर चलाया भी गया हो तो इसको तो छोड़ दिया था, ये बाद में कत्ल हुआ।
सही।
मुकदमा जब पेश हुआ तो इसको छोड़ दिया था उन्होंने, पागल समझ कर छोड़ दिया था।
<laughs>
तो ये फिर आप कैसे मिला रहे हैं मसीह से? मसीह को उन्होंने, हाँ, दोनों के दोनों छोड़ना चाहते थे। चले मैं ये भी बता दूं कि मसीह यीशु को भी छोड़ना चाहता था, इसको भी, लेकिन मसीह को छोड़ा नहीं, पहली बात।
हम्म।
और मसीह पर जो एलिगेशन लगाया गया वहाँ पर पिलातूस, he was fully convinced that Jesus is innocent, ठीक है, लेकिन प्रेशर में आकर, वहाँ के प्रेशर के अंदर आकर, बगावत के खौफ से कि बगावत ना हो जाए मेरे ख़िलाफ़, उसने सज़ाए मौत का परवाना जारी किया।
हम्म।
जबकि जीसस बिन अननियास को छोड़ दिया गया। पब्लिक का प्रेशर नहीं था कि इसको ज़रूरी सज़ाए मौत दो, उसको तो छोड़ दिया था उसने। तो ये एक जैसे कैसे हो गए? टोटली डिफरेंट केस है।
सही। सर, इसी के साथ एक और सवाल जिसमें वो वही सेम सिमिलर बातें कर रहे हैं, आ, लिखते हैं कि अंजील के यीशु से रोमी गवर्नर ने खुद तफ्तीश की, यीशु बिन अनन्यास का मामला भी यही रहा।
देखें, आप कैसे कह सकते हैं कि मामला यही रहा? केस क्या था? क्या उस पर भी बगावत का केस था?
हम्म
मसीह यसू के बारे में मैं आपको बताऊं कि तीन इल्ज़ाम लगाए गए। ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड केस है।
हम्म।
दुनिया में आपने किसी को ज़ेर करना, किसी के ख़िलाफ़ साजिश करनी है तो दुनिया वाले लोग तीन इल्ज़ाम लगाते हैं। या तो औरत का इल्ज़ाम लगाते हैं, ठीक है, या सियासी इल्ज़ाम लगाते हैं, या मजहबी इल्ज़ाम लगाते हैं। मसीह यसू पर उन्होंने तीनों इल्ज़ाम लगा दिए कि ये किसी तरीके से बच ना जाए।
हम्म।
लेकिन जो औरत का इल्ज़ाम था ये मुआशरती अदालत में लगाया गया था, लेकिन वो भी बरी, क्योंकि मसीह यसू ने कहा कि तुम में कौन है जो मुझ पर गुनाह साबित कर सकता है, ठीक है।
गुनाह साबित। हम्म।
और फिर वो अपने कामों से भी रास्त था, कामों से मुझे पहचानो। लोग कामों से पहचानते थे और एक भारी तादाद लोगों की मसीह यसू के हमेशा पीछे रहती थी।
बिल्कुल।
अच्छा, जो मजहबी इल्ज़ाम था ये रोमी कोर्ट में नहीं लगाया उन्होंने। आप देखें उनकी कारीगरी देखें कि यहाँ इल्ज़ाम लगाने वाला वही ग्रुप है, लेकिन सरदार काहन के पास उन्होंने जो इल्ज़ाम लगाया वो ब्लास्फीमी का केस बनाया था।
हम्म।
ये शख्स ब्लास्फीमी कर रहा है, तौहीन कर रहा है, ये अपने आप को खुदा कह रहा है, टांगो सलीब पे इसको या इसको संगसार करो। ब्लास्फीमी का केस मजहबी अदालत में लगाया गया, लेकिन उनको सज़ाए मौत देने का चूँकि इख्तियार नहीं था, इसलिए ले गए फिर हुकूमत वक्त के पास, पिलातूस के पास। वहाँ पर सियासी इल्ज़ाम लगाया कि भाई ये कहता है ये तो बागी है, ये कह रहा है मैं यहूदियों का बादशाह हूँ, बगावत करवा रहा है आपके ख़िलाफ़, तो आपकी सीट ख़तरे में है। लेकिन उसकी भी जब तफ्तीश हुई है तो उसने कहा कि नहीं, ये इल्ज़ाम दुरुस्त नहीं है, वो तो इस किस्म का बंदा ही नहीं है। तो वो उसको बरी करना चाहता था, लेकिन बरी नहीं कर सका। अब जीसस बिन अनन्यास का केस सिमिलर नहीं हो सकता। क्या उस पर ये तीनों इल्ज़ाम लगाए गए?
नहीं।
नहीं, नेवर।
अंजील के यस्सु से दौरान तफ्तीश रूमी हाकिम ने उनके मर्तबे के मुतालिक सवाल उठाया, बल्कि यही सवाल यीशु बिन अनन्यास से भी पूछा गया। इसमें कितनी सच्चाई है, इसको वाज़ेह कीजिएगा।
देखिए, ये दोनों सवाल सेम नहीं है।
हम्म।
सवाल हो सकता सेम भी हो तो उसका मतलब सेम नहीं था।
हम्म।
खुदा की बादशाही एक ऐसी टर्म है जो पिलातूस को एकदम समझ नहीं आ सकती थी, और ये जब तक मसीह बयान ना करे, अदरवाइज़ तो आज तक यहूदी और मुसलमान खुदा की बादशाही का तसव्वुर दुनियावी समझते थे। कौसर नियाज़ी ने किताब लिखी आईना तसलीस, उसमें उसने कहा कि भाई मसीह तो बादशाहत और हुकूमत तो कायम ही नहीं कर सके, तो दुनिया वालों को तो आज तक नहीं समझ आया, तो पिलातूस को एकदम कहाँ से समझ आ गया होगा। तो जब उसको सवाल पूछने वाले को बात समझ नहीं आ रही तो उसने ये कैसे हो सकता है कि उसने दोनों से सेम सवाल पूछा हो, या अगर सवाल सेम था तो उसका मतलब भी सेम हो।
हम्म।
नो, मसीह ने बहरहाल अपनी वजाहत कर दी थी कि मेरी बादशाहत दुनियावी नहीं है, तो वो तो ओल्ड टेस्टामेंट से शुरू हो जाती है उस बादशाहत की डेफिनेशन।
बहुत शुक्रिया सर आपका एक और सवाल की वजाहत के लिए, बल्कि इन तमाम सवालात की वजाहत के लिए जितनी खूबसूरती से आपने इनके जवाबात दिए, यकीनन भाई ज़फ़र इकबाल साहब को क्लियर हो गया होगा। नाज़रीन, इसी के साथ साथ हम आपके भी शुक्रगुजार हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप हमारे प्रोग्राम्स को पसंद करते हैं। आज का प्रोग्राम यकीनन आपके लिए बाइस बरकत ठहरेगा और आप इस प्रोग्राम से बहुत बरकत पाएंगे और हमें ज़रूर अपनी आरा से आगाह कीजिएगा कि आपको आज का प्रोग्राम कैसा लगा। कुछ सवालात आपके हों तो ज़रूर हम तक पहुंचाइएगा। अगर वो हमारे प्रोग्राम से मुताबिकत रखते हुए तो हम ज़रूर आपके सवालात अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। आज के प्रोग्राम की हतमी सच्चाई कुछ यूँ है कि یسوع بن اننیاس बल्कि कई और यसू के हम नाम थे, मगर ना शागिर्दों को और ना ही कलीसिया को गलत फहमी हुई थी कि मसीह यसू की जगह उसका कोई और हमशक्ल है जो अदाकारी कर रहा है। बल्कि हमारा मानना ये है कि जो शख्स खुद ईमान का बानी है वो मसीह मसलूब है। वही एक बात, सच को खोजें, सच को जानें, सच अगर समझ आ जाए तो उसे कबूल करने का हौसला पाएं। इजाज़त दीजिए, फिर आपसे मुलाकात होगी प्रोग्राम हतमी सच्चाई में। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।